They have adhere to MahaRERA's pre booking rules. ओहो, पहले तो ये कौन से डेवलपर कर रहे हैं उनका नाम भी बताइए। जब तक MahaRERA registration नहीं है तब तक booking हो ही नहीं सकता, प्रमोशन हो ही नहीं सकता, आपके अकाउंट से पैसे नहीं जा सकते हैं। आप ये बताइए, आप लोग इतने ज़्यादा जो है कैजुअल अप्रोच कैसे रख सकते हैं अपने फ्लैट को बुक करने के लिए? नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का SaudaGhar के आज की इस नई वीडियो में। साथियों, सवाल जवाब का 160वां एपिसोड है। लगातार आप लोगों के सवालों का जवाब जो है इस एपिसोड के माध्यम से दिया जा रहा है और लगातार आप लोग इसे सराह भी रहे हैं, अपना प्रोत्साहन दे रहे हैं, अपना आशीर्वाद भी SaudaGhar पर बनाए हुए हैं। इसी तरीके से अपना आशीर्वाद प्रोत्साहन SaudaGhar पर बनाए रखें। यदि आपने हाल में ही SaudaGhar को देखना चालू किया है तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, इससे भी मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा लोगों तक जानकारियाँ पहुँचती हैं और आप लोगों को तमाम जानकारियाँ भी लगातार घर बैठे मिलती रहेंगी। और आगे बढ़ाते हैं इस एपिसोड को। आप लोगों के मन में कोई भी दुविधा है तो उसे आप हमें कमेंट में लिख के बता सकते हैं या फिर क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके जरिए भी आप अपनी समस्या हम तक पहुंचा सकते हैं। चलिए पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। हर्ष चोपड़े जी हैं, इन्होंने लिखा है, what is mutatis mutandis? Builder is using this statement and extending possession date by 6 month ahead of possession date mentioned on MahaRERA site. This clause is mentioned in agreement, is this legal? देखिए हर्ष जी, बड़ा अच्छा सवाल है और बहुत ही कम लोगों को शायद पता हो कि ये Mutatis Mutandis क्या चीज़ होता है जो कई बार Agreement में यूज़ किया जाता है। अब आपने यहाँ पे ये भी लिखा है क्या ये legal है या नहीं legal है, इसका मीनिंग क्या होता है। तो सबसे पहले समझते हैं आखिर Mutatis Mutandis होता क्या है। ऐसी चीज़ जिसे चेंज करने की ज़रूरत है वह चेंज किया जा सकता है। इस फ्रेज को जो है कहने के लिए Mutatis Mutandis जो है लिख दिया जाता है। ये लैटिन फ्रेज है। इसे नॉर्मली जो है कई डेवलपर जो है अपने Agreement में पोजीशन डेट को लेके या फिर कोई भी ऐसा क्लॉज जो चेंज हो सकता है, जैसे नंबर ऑफ बिल्डिंग कुछ ऐड हो सकती है फ्यूचर में, उन सब जगहों पे इसे लिख दिया जाता है। अब बात आती है कि जब आपको Agreement में ये चीज़ लिखा हुआ मिल रहा है तो क्या फिर आप कंपनसेशन के लिए Claim कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे तो ऐसा ही एक सर्टेन डेट दिया गया और ये कह दिया गया कि यह अगर चेंज करने की ज़रूरत पड़ी तो चेंज किया जा सकता है। तो ऐसे केस में आप समझें कि MahaRERA के साइट पे जब आप जाते हैं किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, तो MahaRERA ने एक प्रोफार्मा Agreement और प्रोफार्मा अलॉटमेंट लेटर, ये जो मॉडल अलॉटमेंट लेटर होता है और मॉडल Agreement का फॉर्मेट होता है वो ऑलरेडी बनाया हुआ है MahaRERA ने, उसमें कुछ एक जो है बदलाव किए जा सकते हैं। पर ऐसा नहीं है कि कोई भी लाइन जो है Agreement में डाल दी गई और उसके चलते आप उसके लिए बाउंड हो जाते हैं। क्योंकि देखिए, मान लीजिए Agreement है, Agreement आप दोनों के बीच में हो रहा है और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है कि आप सर्टेन सर्टेन टाइम फ्रेम पे पैसे पे करेंगे डेवलपर को जब वो डिमांड करेगा और आपको वो सो एंड सो टाइम पे वो पोजीशन दे देगा। आपके फ्लैट में क्या-क्या चीज़ें होंगी, आपके प्रोजेक्ट में क्या-क्या चीज़ें होंगी, ये सारा जो है Agreement में मेंशन रहता है।
पर Agreement में कुछ भी क्लॉज डाल दिया जाए, इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी legal स्टैंडिंग हो ही जाएगी। ये फाइनली जो है MahaRERA के ऊपर होता है कि वो क्या डिसीजन लेते हैं। अगर कोई भी एक्सटेंशन फोर्स मेजर क्लॉज के लिए है तो उस पर MahaRERA भले ये कॉग्निजेंस ले सकता है कि इनको एक्सटेंशन दिया जाए, लेकिन अगर वो एक्सटेंशन developer की कमी से हो रहा है, developer के द्वारा वो डिले किया जा रहा है, तो ऐसे डिले का कंपनसेशन developer को देना ही होगा। अब बात आती है कि आप कंप्लेन कब करेंगे MahaRERA में। देखिए साथियों, हर किसी के मन में ये दुविधा होती है और लगातार ये जो है SaudaGhar आप लोगों के सामने उठा भी रहा है कि जब भी ये बात आती है कि आखिर कंप्लेन कब करें, जो भी डेट आपका पोजीशन का Agreement में लिखा हुआ है वह क्रॉस होते ही आपको developer से बात करनी चाहिए, आपको रिटर्न कम्युनिकेशन करना चाहिए। अगर आपको वो जो है जवाब सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगता है तो बिल्कुल आपको खुले दिमाग से, खुले दिल से MahaRERA में कंप्लेन के लिए जाना चाहिए। पाँच हज़ार रुपये फीस लगती है। जैसे ही आप कंप्लेन के लिए आगे बढ़ेंगे आपको वहाँ पे एमिकेबल सेटलमेंट का एक जो है ऑप्शन दिया जाता है कि आप लोग आपस में ही बातचीत करके सेटल कर ले। उसके लिए जो है MahaRERA की बॉडी भी बनाई गई है। तो अब अगर आप उसके लिए जाना चाहते हैं वो भी ऑप्ट कर सकते हैं। अगर उसके बाद भी आपको जो है चीज़ें, सिचुएशन जो है शॉर्ट होती हुई नहीं दिख रही हैं, सॉल्व होती हुई नहीं दिख रही हैं, तो फिर आप जो है आगे कंप्लेन को जो है प्रोसीड कर सकते हैं। फिर MahaRERA फाइनली डिसाइड करेगा कि उनको एक्सटेंशन जो है वो legal है या नहीं। वैसे आपके Agreement में जो डेट दिया गया है अगर उसके आगे जा रहा है और उसमें developer की कमी है किसी भी तरीके से, तो आपको कंपनसेशन मिलेगा। लेकिन जब तक आपके MahaRERA पोजीशन का जो डेट मेंशन Agreement में वो क्रॉस नहीं होता है तब तक आप कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। इसके चलते MahaRERA ने भी जो है एक तरीके से नए नए आर्किटेक्ट्स को जो है वो हायर कर रही है अपने जो है एक तरीके से MahaRERA के अपने पैनल पे, जिससे कि वो जाके प्रोजेक्ट्स पे ये देख पाएँ कि क्या जो टाइम लिमिट है उसके हिसाब से कंस्ट्रक्शन का पेस है या नहीं है। कंस्ट्रक्शन क्वालिटी का भी असेसमेंट हो पाएगा, जैसा कि हमने तमाम वीडियोस में आप लोगों को बताया है। अगर आपने नहीं देखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो सीधी सी बात है, अगर आपका Agreement डेट जो रिटर्न आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट है अगर वो क्रॉस हो रहा है तो आपको पहले developer से बात करनी है, उससे समझना है। अगर वो समझती हुई बात आपके समझ में नहीं आती है, वो बात जो developer कह रहा है वो आपको ठीक नहीं लग रहा है, तो फिर आप जो है एक तरीके से कंप्लेन के लिए प्रोसीड कर सकते हैं और फिर जो कंसिलेशन फोरम है वहाँ की भी हेल्प ले सकते हैं आपस में म्यूचुअली एमिकेबल सेटलमेंट के लिए। और उसके बाद भी बात नहीं बनती है तो आप सीधा कंप्लेन को आगे भी प्रोसीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बात सीधी हो जाती है कि Agreement में कुछ भी लिख दिया जाए तो वो legal ज़रूरी नहीं कि वो legal होगा, वो MahaRERA भी डिसाइड करेगा क्या करने वाला है। अगर डेट क्रॉस होता है तो आपको कंप्लेन के लिए आगे बढ़ना चाहिए, उसके पहले आपको developer से बात कर लेना है। आगे बढ़ते हैं, प्रतीक जी हैं, इन्होंने जो है काफ़ी लंबा चौड़ा जो है सवाल लिखा है। इसके पहले आप सभी को बता दें, कि अगर आपके मन में प्रॉपर्टी खरीदने से पहले कोई भी दुविधा आ रही है तो उसके लिए क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में उसे प्रेस करके अपनी समस्या हम तक पहुंचाइए। क्योंकि लगातार जब लोगों के कॉल्स आते हैं, लोग मिलने आते हैं, तो उनकी समस्या ये होती है कि हमने टोकन दे दिया है, हमने booking कर लिया है, हमारा Agreement होने वाला है, हमारा Agreement हो गया है, अभी क्या करें। साथियों, जब चिड़िया चुग गई खेत तो समझ के क्या फ़ायदा है। पहले समझिए, समय लीजिए, आपका पैसा है, क्यों आप इतने जल्दबाजी में हो? ऐसा तो नहीं है कि आप ना, आपको ना कहना नहीं आता, आप ना कहिए। कहीं पे आप गए, आपको सेल्स ऑफिस अच्छा लग गया, आपको कुछ अच्छा लग गया, आप लोग तुरंत जाके जो है कि यार चलो अब चेक दे ही देते। आप ना बोलना सीखिए, वहाँ से ना बोल के निकलेंगे तो अगले दिन भी आप चेक दे सकते हैं, दो दिन बाद भी दे सकते हैं, एक हफ्ते बाद भी दे सकते हैं। पर वो चेक तब दीजिए जब आपको उस पूरी लोकेलिटी का नॉलेज आ जाए, आपको प्रोजेक्ट के बारे में बेसिक जानकारियाँ समझ में आ जाएं और आपको सब कुछ ठीक लग रहा है, तब आप आगे प्रोसीड करिए, तब दिल खोल के प्रोसीड करिए, आपको रिग्रेट नहीं फील होगा। आप गए और पहले ही दिन, दूसरे ही दिन आपको चीज़ें अच्छी लग गई और आपने इमीडिएट जो है चेक दे दिया, इमीडिएट आपने पैसा ट्रांसफर कर दिया। अब उसमें कुछ भी अनाप शनाप जो है क्लॉज डेवलपर डाल के आपसे साइन करा लेगा, फिर आपको कहेगा नहीं ये फॉरफिट हो जाएगा, आपको तो दस परसेंट फॉरफिट होगा, आपने तो अभी मुझे दो ही परसेंट तीन ही परसेंट दिया है, अभी आप सात परसेंट हमें और दो, हम उसको भी रिफंड नहीं करेंगे एज पर क्लॉज। पर वो तो आप नहीं दोगे, लेकिन आपका जो पैसा दिया है दो लाख, एक लाख, डेढ़ लाख, वो तो चला जाता है ना। आपको पहले समझना है, पहले आप पूरे लोकेशन को समझिए, आप खुद जाइए ग्राउंड पे जाइए, समझिए। कहीं भी समस्या आती है तो SaudaGhar की मदद भी लीजिए, लेकिन सब कुछ वैलिडेट करने के बाद ही आगे बढ़िए। ये लगातार SaudaGhar की मुहिम है कि आपका डिसीजन सही हो और सबसे बड़ी बात आपके पास जानकारी होगी तो डिसीजन अपने आप सही होगा। तो प्रतीक जी जो लिख रहे हैं उसे पढ़ते हैं। Hello sir, I booked a flat and was assured that the agreement would be finalized within 60 days. At the time of booking, I was informed that the tower's MahaRERA registration was in process. अच्छा, जो जिस टावर पे इन्होंने booking किया उसका MahaRERA registration process में है and expected within a week. However, it's been 3-4 months now and the MahaRERA registration has not been completed. I wish to cancel the booking, but the developers is taking, uh, talking about a deduction of 2 to 10% from the total cost of the flat. When I mentioned approaching MahaRERA, they seemed unconcerned, claiming they have adhered to MahaRERA's pre-booking rules. Oh. The developer is now refusing to refund the full booking amount and insist on deductions. I am confused and need advice. At booking, I paid 9 to 10 lakh, but instead of refund, I am facing excuses and deductions. What should I do? Should I approach MahaRERA for help? Prateek ji, <clears throat> पहले तो ये कौन से डेवलपर कर रहे हैं उनका नाम भी बताइए, कमेंट करिए। और जिन लोगों के साथ भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं उनको कमेंट में ऐसे डेवलपर का नाम लिखना चाहिए जिससे लोगों को पता चले।
आप ये बताइए, आप लोग इतने ज़्यादा जो है कैजुअल अप्रोच कैसे रख सकते हैं अपने फ्लैट को बुक करने के लिए? मतलब आप ये लिख रहे हैं कि अभी MahaRERA registration process है, अंडर प्रोसेस है, और आप वहाँ पे booking के नाम पे 3 लाख 4 लाख आप लिख रहे हैं 9 से 10 लाख रुपए। मतलब क्या है ये? जब तक MahaRERA registration नहीं है तब तक booking हो ही नहीं सकता, प्रमोशन हो ही नहीं सकता, आपके अकाउंट से पैसे नहीं जा सकते हैं। उस प्रोजेक्ट में अगर 3-4 टावर का सैंक्शनिंग है तो वहाँ पे पैसा, अगर वहाँ पे कुछ इन्वेंट्री है वो बुक कर रहे हैं तो वहाँ ले सकते हैं, लेकिन उस अकाउंट में पैसा मत डालिए ऐसे टावर के लिए जिसका कि अभी रजिस्ट्रेशन हुआ ही नहीं है। ये कैसे हो सकता है? प्री booking जैसी कोई चीज़ नहीं है बिना MahaRERA के। फिर ये कहाँ से जो है आपको बताया गया कि MahaRERA का प्री booking रूल जो है वो फॉलो कर रहे हैं? ऐसा कोई रूल नहीं है। और अच्छी खासी फटकार पड़ेगी ऐसे डेवलपर्स को अगर ये चीज़ें MahaRERA के सामने तक जाती हैं। बिल्कुल आपको कंप्लेन करना चाहिए। ये दादागिरी है कि आपके पैसे को रिफंड नहीं किया जाएगा। कैसे नहीं रिफंड किया जाएगा भाई? जिसका MahaRERA registration ही नहीं है उसका तो आप booking ले नहीं सकते, पैसा ले नहीं सकते, उसका अलॉटमेंट लेटर आप इशू नहीं कर सकते। अगर अलॉटमेंट लेटर इशू ही नहीं होगा तो आपका डिडक्शन कहाँ से होगा? जिस चीज़ का पैसा ही नहीं ले सकते उसका डिडक्शन का बात कहाँ से आ गई? और ऐसा सबसे बड़ी चीज देखिए, इसमें ना डेवलपर वगैरह की कोई कमी नहीं है, डेवलपर की कमी से ज़्यादा कमी आपकी कमी है। आप पैसे कैसे दे देते हैं? जिस चीज़ का MahaRERA नहीं है और आपको चीज़ें समझ में ही नहीं आई हैं, आप पैसा कैसे दे दिए? यही तो मुद्दा है। MahaRERA आने दीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद पैसा दीजिए। आजकल टोकन चलता है तो अगर आपको टोकन देना भी है पचास हज़ार लाख रुपए तो, तो दीजिए, जब आपको समझ में आ जाए चीज़ें। तो भाई देखिए, इसमें तो रिफंड बनता है। और अभी जो है लास्ट ईयर जून में ही MahaRERA ने एक मॉडल अलॉटमेंट लेटर भी निकाला हुआ था, जिसमें उन्होंने ये साफ कर दिया था कि जिस दिन से अलॉटमेंट लेटर इशू किया जा रहा है उस दिन से किस किस तरीके से डिडक्शंस होंगी। इस चार्ट में भी आप लोग देख लीजिए, आपको बता भी देते हैं कि अगर आपने अलॉटमेंट लेटर लिया उस डेट से 15 दिन तक कोई डिडक्शन नहीं होगा। जिस दिन से अलॉटमेंट लेटर इशू हुआ है उस दिन से 15 दिन तक, सोलहवें दिन से 30 दिन के बीच में 1% का डिडक्शन किया जा सकता है। टोटल कंसिडरेशन वैल्यू यानी कि Agreement वैल्यू का 1% डिडक्ट किया जा सकता है अगर आप अलॉटमेंट लेटर इशू होने के सोलहवें दिन से 30 दिन के अंदर कैंसिलेशन करते हैं। और उसके आगे अगर 2 महीने से आगे जा रहा है और आपका Agreement नहीं हुआ है तो मैक्सिमम 2% ही टोटल Agreement कॉस्ट का यानी कि कंसिडरेशन वैल्यू का डेवलपर डिडक्ट कर सकता है। इसके अलावा वो डिडक्शन नहीं कर सकता है। अगर Agreement एग्जीक्यूट हो गया है तो Agreement में जो चीज लिखी गई है उसके हिसाब से 10% का डिडक्शन हो सकता है आपके Agreement कॉस्ट का। बाकी जो आपकी गवर्नमेंट ड्यूटीज हैं, स्टैम्प ड्यूटी है, वो आपको खुद जाके गवर्नमेंट बॉडी से रिफंड लेना होगा। ये होता है प्रोसेस। तो कभी भी आप booking कर रहे हैं, booking प्रोसेस हो जाए तो आप अलॉटमेंट लेटर जरूर लीजिए। उस दिन नहीं मिला, दूसरे दिन, तीसरे दिन, एक हफ्ते बाद जब भी समय मिल रहा है डेवलपर से बात करके अलॉटमेंट लेटर लीजिए। और वो मॉडल अलॉटमेंट लेटर का फॉर्मेट होना चाहिए, उसके लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। लगातार इस पे हमने वीडियोस भी बनाया है और उसे समझ के फिर आप आगे बढ़िए तो आपको समस्याएं नहीं आएंगी।
कहीं भी समस्या है, कुछ भी दुविधा है तो आप कमेंट में लिख के हमें बता दीजिए, अपना मशवरा भी लिख के बताना ना भूलें। अगला सवाल है राहुल कुर्वे जी का, इन्होंने लिखा है हु पेज फॉर रीडेवलपमेंट। देखिए राहुल जी, हमने रीडेवलपमेंट पे भी कई बार ये बातें की हैं। बड़ा अच्छा सवाल है आपका कि जब लोग पुराने सोसाइटीज़ में घर लेते हैं, रीसेल में लेते हैं, तो उनके मन में ये दुविधा होती है आखिर अभी रिकंस्ट्रक्शन आएगा, इसके लिए पैसा कौन देगा। देखिए नॉर्मली क्या है, जो अभी जितने भी प्रोजेक्ट्स, जितने भी सोसाइटीज़ जो हैं, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ जो रिकंस्ट्रक्शन में आ रही हैं, उनका जो है लाइफ स्पैन ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। 35 साल, 40 साल, 50 साल की उसकी उम्र हो चुकी है जब से उसका पोजीशन मिला है। अब वो डिटेरियोरेट हो चुका है, अब वो आगे जो है उसकी लाइफ बची नहीं है। ऐसे केस में होगा क्या कि जब आप उसे रिकंस्ट्रक्ट करने जाएंगे तो इसके कई तरीके हैं। पहले इसके लिए आपको थर्ड पार्टी इन्वॉल्व करना पड़ता था डेवलपर्स को, सोसाइटीज़ को डेवलप करने का कोई प्राविधान नहीं था। लेकिन कुछ साल पहले इसमें बदलाव लाया गया, जो अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उसने ये बदलाव लाया कि जो सोसाइटीज़ का रीडेवलपमेंट आ चुका है वो सोसाइटीज़ खुद भी कर सकती हैं। जब आप खुद रीडेवलपमेंट करने जा रहे हैं तो आपके पास खुद का कॉर्पस होना चाहिए, क्योंकि आपने यहाँ पे पूछा है कि रीडेवलपमेंट के लिए कॉस्ट कौन देगा। जब वो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी खुद रीडेवलपमेंट करेगी तो वहाँ के सारे मेंबर से वो पहले ये बात करेगी, उनसे कन्विंस होगी। अगर 50% लोग तैयार हैं तो सबको उतना कॉर्पस इकट्ठा करना होगा, डिमोलिश करना होगा, आप लोगों को रिलोकेट होना होगा, पूरा डिमोलिश होके फिर वहाँ पे जो भी प्लान सैंक्शन होगा उसके हिसाब से वहाँ पे फ्लैट्स बनेंगे और फिर आपका जो कॉस्ट आपने अपने पॉकेट से लगाया है धीरे धीरे वो रिकवर भी हो जाएगा, क्योंकि वहाँ की एफएसआई बढ़ चुकी होगी। वहाँ अगर 4 माले की बिल्डिंग है, 5 माले की बिल्डिंग है, तो वहाँ पे आपको 20 माले, 25 माले तक की भी सैंक्शनिंग मिल जाएगी, क्योंकि नया यूडीसीपीआर आ गया है, Unified Development Control and Promotion Rule, जिसके तहत आपको ज़्यादा एफएसआई मिल रही है, ज़्यादा डेवलपमेंट राइट मिल रहे हैं, तो वहाँ से वो फ्लैट आप बेच के आपका जो कॉस्ट कंस्ट्रक्शन का है उसे रिकवर कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए आपके पास सेल्फ इम्यून होना पड़ेगा, आपके पास पैसा होना चाहिए, तभी आप उसे खुद से रीडेवलपमेंट कर सकते हैं। ये हो गई एक बात। दूसरी बात यह है कि आप थर्ड पार्टी को यानी किसी डेवलपर को जो है इन्वॉल्व कर सकते हैं रीडेवलपमेंट के लिए। ऐसे केस में आपका जो है Agreement होता है डेवलपर के साथ कि आपके फ्लैट का एरिया कितना है, वो आपको कितना उसके बदले में देने वाला है, और जो आप रीलोकेट होंगे उस 3 साल 4 साल में जब तक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन होगा तो क्या उसका रेंट भी डेवलपर देगा या उसे आपको बियर करना, ये Agreement का पार्ट है। और आप लोग आपस में कैसे उसे जो है एक तरीके से राजी होते हैं, उस पर सारी बातें रहती हैं। उसका Agreement हो जाता है, फिर वो 3 से 4 साल में बन के तैयार हो जाता है, फिर उसमें आपको पैसा नहीं देना होता, क्योंकि मान लीजिए वहाँ पे 50 लोगों की फैमिली है, 50 रेजिडेंट्स हैं, तो वहाँ पे वो लगभग 100 फ्लैट, 150 फ्लैट, सवा सवा सौ फ्लैट जैसा उसका सैंक्शनिंग होगा, जैसा वहाँ पे टीडीआर मिलेगा, वहाँ पे एफएसआई की सैंक्शनिंग मिलेगी, और जितना वो purchase ancillary FSI, paid FSI purchase करके डेवलपर लोड करेगा, उसके हिसाब से वो बाकी जो एक्स्ट्रा फ्लैट्स बना रहे हैं उसे बेच के वो अपना कॉस्ट और प्रॉफिट रिकवर करेगा, और जो नया फ्लैट है वो आपको मिल जाएगा आपके Agreement के अनुसार जितना आप लोग राजी हुए हैं। ये तरीका होता है रीडेवलपमेंट का। इन दो तरीकों से रीडेवलपमेंट हो जाता है।
तो कहीं भी अगर आप पुरानी सोसाइटीज़ में ले रहे हैं घर, तो आप ये मत सोचिए किसी और की वजह से जो करना होगा हो जाएगा, ये आप लोग, आप रेजिडेंट्स ही जो है डिसाइड करेंगे। तो 50-51% रेजिडेंट जिस तरफ होंगे उसी तरफ की बात मानी जाएगी। अब आगे चलते हैं, अभिषेक जी हैं, इन्होंने लिखा है what will happen if I purchase property in Ravet which is in red zone. देखिए अभिषेक जी, रेड जोन पे हमने जहाँ जहाँ से रेड जोन जा रहा था, जो बात हो रही थी उसके ऊपर हमने वीडियो पहले भी बनाया था। उसके बाद जो उस पर एक तरीके से कम्युनिकेशन हुआ पीसीएमसी का डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ, वो भी आप लोगों के सामने हमने बनाया। वो वीडियो जिन्होंने भी नहीं देखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर उसको आप आई बटन पे भी प्रेस करके देख पाएंगे, जो नया अपडेट हमने डाला था अपडेटेड वीडियो, और रेड जोन का भी वीडियो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो ये दो चीज़ तो पहले देख लीजिए। अब बात आती है, अगर मान लीजिए आप रेड जोन के अंदर मौजूद किसी प्रॉपर्टी को खरीदते हैं तो क्या होगा। देखिए, पहली चीज़, इतने मास लेवल पे जो है कंस्ट्रक्शन हो चुका है, वो भी सैंक्शन कंस्ट्रक्शन है, यानी कि जो लोकल बॉडी है पिंपरी चिंचवड म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, उन्होंने सैंक्शनिंग दिया हुआ है। और जब आप किसी बिल्डिंग की सैंक्शनिंग लेते हैं तो उसमें जो है आप एक तरीके से हाइट का भी जो है परमिशन लेने जाते हैं। अब जब आप हाइट का परमिशन ले रहे हैं तो वो सेंट्रल डिपार्टमेंट देता है, डिफेंस मिनिस्ट्री से आपका आता है। अब अगर वहाँ से ये बात आई है कि आपको हाइट का भी परमिशन मिला हुआ है और लोकल बॉडी ने भी परमिशन दिया है और वो legal कंस्ट्रक्शन है, तो फिर उसके डिमोलिशन होने के चांसेस ना के बराबर हैं। क्योंकि अगर आपको वहाँ से चीज़ लोगों को रीलोकेट करना है, डिमोलिश करना है, तो पहले कंपनसेट करना होगा, क्योंकि सबने मिल के, लोकल बॉडी ने, सेंट्रल बॉडी ने मिल के उसे सैंक्शनिंग दी है। बात आती है कि इस पर मेन फ़र्क क्या पड़ सकता है। देखिए, सबसे बड़ा जो किसी चीज़ का डैमेज होता है वो होता है सेंटिमेंटल डैमेज, यानी कि अगर वहाँ पे रेड जोन है और उसकी बात लगातार हो रही है, कई बार जो है देहू रोड जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है वहाँ से बात उठ के आ जाती है, कई बार जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट से जो आपका डिफेंस मिनिस्ट्री है वहाँ से बात उठ के आ जाती है कि भाई यहाँ से सिक्योरिटी थ्रेट है, या कल को कुछ ऐसी मिसहैपनिंग होती है, क्योंकि गोला बारूद यहाँ पे सब चीज़ें बनाई जाती हैं, फैक्ट्री है, तो मिसहैपनिंग से यहाँ के रेजिडेंट्स को जो 2000 गज के पेरीफेरी में मौजूद हैं उनको समस्याएं हो सकती हैं, इसके चलते हम लोग इनको मना कर रहे हैं। तो भाई पहले से आपको लैंड एक्वायर करना चाहिए था, वहाँ मार्किंग करनी चाहिए थी, वहाँ पे आपको सैंक्शनिंग नहीं देना चाहिए था, या फिर पीसीएमसी या फिर जो भी लोकल बॉडी है उनको सैंक्शनिंग के लिए मना करना चाहिए था। जब सब कुछ हो गया, जब चिड़िया चुग गई खेत, अब आप लोगों को कह रहे हैं कि नहीं भाई आप लोग हट जाइए, इस तरीके से नहीं होता। लेकिन सेंटिमेंटल डैमेज ये होगा कि जो प्रॉपर्टी का कॉस्ट एक बाकी जगहों पे इंक्रीज होगा वो शायद आपको उतना इंक्रीमेंट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हर कोई जो है रेड जोन की बात करेगा, फिर उसके चलते आपको थोड़ा डिस्ट्रेस सेल करना पड़ेगा और शायद जो प्रॉपर्टी भी आपको मिल रही होगी वो अमूमन बाकी लोकेशन से थोड़ा सस्ता भी मिल रहा होगा। अगर आप अपने लिए ले रहे हैं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ले रहे हैं, कोई समस्या नहीं है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से, रेंटल के हिसाब से ले रहे हैं तो भी कोई समस्या नहीं है। लेकिन आप अगर शॉर्ट टर्म में कुछ ऐसा सोच रहे हैं कि तीन साल पाँच साल में मुझे बेचना है, उस बीच मुझे रेंटल भी मिल जाए, हाई अप्रिसिएशन भी मिल जाए, तो ऐसे लोगों के लिए ऐसे लोकेशन में मत लीजिए। डिमोलिश तो नहीं होगा, लेकिन एटलीस्ट आपका जो अप्रिशिएटेड प्राइस है वो आपको नहीं मिलेगा, आपको डिस्ट्रेस सेल में ही बेचना पड़ सकता है। तो साथियों, लगातार आप लोगों के सवाल आ रहे हैं और SaudaGhar कोशिश कर रहा है कि आपके सवालों का सटीक जवाब दिया जाए। आप लोगों के मन में भी कोई सवाल है तो कमेंट में लिखिए। प्रॉपर्टी खरीदने से पहले कोई दुविधा है तो उसके लिए क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी अपना आशीर्वाद और प्रोत्साहन बनाए रखें। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।